Hello dear students, it's Kiran, your teacher. Today we are going to know about working of institution, class 9, part 1. इस वीडियो में मैं आपको ऑलमोस्ट 16 क्वेश्चन देने वाली हूँ, जिसमें कुछ छोटे भी हैं और कुछ बड़े भी हैं। सो डियर लेट्स स्टार्ट. पहले चैप्टर में आगे बढ़ूँ इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे दूँ कि ये चैप्टर है क्या। आप जानते हो चैप्टर में आ, मैं उसे क्वेश्चन के फॉर्मेट में ही आपको दे रही हूँ। हालांकि स्टार्टिंग में मैंने कुछ ऐसे क्वेश्चन डाल दिए हैं जो मुझे लगता है ज़रूरी है और बहुत सिंपल है, पर आपकी नज़र से हट जाता है। तो आ, पहले मैं बता दूं, वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशन का मतलब ही है किसी इंस्टीट्यूशन के वर्क की बात हम कर रहे हैं। तो वो कौन से इंस्टीट्यूशन की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो we are talking about democracy और एक डेमोक्रेटिक कंट्री की चर्चा कर रहे हैं। ऑब्वियसली हम अपने देश की चर्चा कर रहे हैं, दैट मीन कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री की बात कर रहे होंगे। और एक डेमोक्रेटिक कंट्री को रन करने के लिए कौन-कौन से इंस्टीट्यूशन काम कर रहे होते हैं और कैसे काम कर रहे होते हैं, तो उससे रिलेटेड ही इसमें होंगे क्वेश्चन आंसर्स। और ऑब्वियसली ये पार्ट वन है तो सारे क्वेश्चन मैं कवर नहीं करूँगी, कोशिश करूँगी कि वीडियो का साइज़ भी छोटा ही रखूँ। सो, अब आपको मैं बता दूं कि इस इंस्टीट्यूशंस में जितनी भी चीज़ होते हैं उनके बारे में इस चैप्टर में हम डील करेंगे, चाहे वो प्रेसिडेंट होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं, या फिर इनकी मदद कौन कर रहे होते हैं, प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर हैं वो क्या हैं, तो उन सब के बारे में बात करेंगे। इनफैक्ट उन्हीं को यहाँ पर इंस्टीट्यूशन के तौर पर बताया गया, जैसे जो चुन कर आते हैं मेंबर, रिप्रेजेंटेटिव्स जो होते हैं वो पार्लियामेंट में जाते हैं और फिर वो कैसे वर्क कर रहे होते हैं। और इन रिप्रेजेंटेटिव्स की, जैसे कि हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, तो उनकी मदद कौन कर रहा होता है। प्राइम मिनिस्टर साहब तो जैसे अभी जो हमारे करंट प्राइम मिनिस्टर हैं वो इन्होंने इससे पहले भी पाँच साल वर्क किया है और अभी फिर दोबारा वो इलेक्ट होकर आए हैं। लेकिन माना यह जाता है कि जो ये चुन कर आते हैं ना, ये पावरफुल होते हैं क्योंकि जनता इनको चुनती है, लेकिन इनके पास नॉलेज उतना नहीं होता है। कौन इन्हें सलाह दे रहा होता है, किन की सलाह पर ये काम कर रहे होते हैं, उन चीज़ों के बारे में हम जानने वाले हैं। तो शुरू करें पहले क्वेश्चन से, जो कि छोटा मैंने दिया है। अब यहाँ मैं आपको दे रही हूँ ये क्वेश्चन जो है, what is the role of president of India. तो जैसे मैंने आपको बताया कि इंस्टीट्यूशन के बारे में बात कर रहे हैं, तो हमारे संविधान में प्रेसिडेंट की बड़ी कीमत होती है। लेकिन हाँ, ये जानना ज़रूरी है कि प्रेसिडेंट डायरेक्टली इलेक्ट नहीं होते, यानी जनता इन्हें नहीं चुनती, चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव इनको चुनते हैं, जिनको हम चुनकर भेजते हैं पार्लियामेंट, वो इनको चुनते हैं। लेकिन हाँ, इनका भी इंपॉर्टेंट रोल कंसिडर किया गया है। तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का रोल क्या है? The president is the executive head, underline मैं कर रही हूँ और ऑब्वियसली आप उसको भी ध्यान रखना, ये excutive हेड होते हैं ऑफ द स्टेट. स्टेट कहा जाता मतलब किसी राज्य का नहीं, ये जो है ऑब्वियसली आपके नेशन को ही यहाँ कहा गया है। And is the highest formal authority in the country. तो ये जो है हाईएस्ट फॉर्मल अथॉरिटी कंट्री के कंसीडर किए जाते हैं, इन्हीं को कॉन्स्टिट्यूशनल हेड भी बोला जाता है। और यही जो है जितने भी डिफेंस सेक्टर की चीज़ें होती हैं उन सबके हेड भी यही कंसीडर किए जाते हैं। सो, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे मैं चलूँ। इस क्वेश्चन में मैंने आपको क्या दिया, इससे रिलेटेड मैंने आपको बहुत से क्वेश्चन दिए हैं क्योंकि इस चैप्टर में इनका बहुत बड़ा रोल है। What was Mandal Commission? Why was it appointed? What were the major recommendations of this commission? तो वैसे तो मैं आपको बता चुकी कि ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपके इस चैप्टर में और बेसिक सी चीज़ यहाँ जो मैं देने वाली हूँ आप देख रहे हो, इसमें ही मैंने आपको ऑलमोस्ट थ्री क्वेश्चंस दे दिए हैं, ठीक है। तो ये क्या है तो सुनना शुरू करो। ये MANDAL COMMISSION क्या था, तो पहले आंसर देखो। The government of India had appointed the second, underline कर लेना इसको, second backward classes commission in 1979। It was headed by B P Mandal. तो ये जो था बीपी MANDAL COMMISSION क्या था, तो वो ऐसे मैं समझाऊं आपको, और यहाँ भी मैंने आपको अंडरलाइन किया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसे अपॉइंट किया था, जो कि सेकंड बैकवर्ड क्लासेस कमीशन के तौर पर इसे कंसीडर किया गया, ठीक है। और ये 1979 में आया और इसको लीड करने वाले इसके जो मेन मेंबर थे वही थे बीपी MANDAL, और इसी वजह से इस कमीशन का नाम ही पड़ा MANDAL COMMISSION। इस, इस कमीशन को MANDAL COMMISSION के नाम से जाना जाता है। जनरली यही होता है, जो लीड कर रहे होते हैं उनके नाम से उन्हें जा, जाना जाता है। अब ये है कि ये क्यों शुरू किया गया, क्या था, यहाँ तो वैसे मैंने बता दिया कि ये सेकंड बैकवर्ड क्लासेस कमीशन था। तो डियर, ये शुरू करने का मोटिव ये था कि हमारे कंट्री में जो भी बैकवर्ड क्लासेस हैं इन टर्म्स ऑफ सोशली और इकोनॉमिकली, यानी सामाजिक और आर्थिक रूप से जो पिछड़े हुए वर्ग थे, उनका जो है एक डेटा तैयार करने को कहा गया। और साथ-साथ इनसे ये भी पूछा गया था कि इनकी क्या परेशानी है, इनकी परेशानी को कैसे दूर किया जा सकता है, उसके लिए कुछ रिकमेंडेशन दें, जो मैंने इस क्वेश्चन में दिया है और आगे मैं एक-एक करके बताऊंगी। तो ये आपका क्वेश्चन जो मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन दिया कि ये MANDAL COMMISSION है क्या, तो MANDAL COMMISSION सिंपली जो है वो सेकंड बैकवर्ड क्लासेस कमीशन था, जो कि बैकवर्ड लोगों की स्थिति को सुधारने के लिए बनाया गया था। That mean MANDAL COMMISSION को कहा गया कि आप बताओ पूरा अध्ययन करके, पूरी जो है इंफॉर्मेशन लेके कि क्या प्रॉब्लम है इनकी ज़िंदगी में और फिर इनको कैसे ऊपर उठाया जा सकता है। तो ये बन गया बीपी MANDAL COMMISSION 1979 में ही, और बीपी MANDAL जी इसको लीड कर रहे थे। और इनका पूरा नाम अगर मैं बोलूँ तो बुक में नहीं है, लेकिन मैं ऐसे बता दूँ, विंदेश्वरी प्रसाद MANDAL जी इनका पूरा नाम है। क्योंकि बुक में बहुत ज़्यादा इनके नाम को डिटेलिंग नहीं की गई है, इसलिए मैंने भी इसमें डाला नहीं है, इसलिए मैंने आपको सिर्फ बता दिया है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन इसी का, not next question, that mean इसी के जो सेकंड पार्ट को मैं बता रही हूँ, वाई वाज इट अपॉइंटेड, इसको अपॉइंट क्यों किया गया। तो वैसे तो मैं अभी आपको बता चुकी हूँ, लेकिन मैं आपको यहाँ पर, और मैं यहाँ पर आपको पैराग्राफ छोड़ छोड़ के दे रही हूँ सो that कि आप समझो कि यहाँ से आपका ये दूसरा क्वेश्चन शुरू होता है। हो सकता है कि ये एक साथ क्वेश्चन आए, ऐसा नहीं है, ये छोटे-छोटे पार्ट में भी आ सकता है और आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपके चैप्टर का।
तो इसलिए अलग अलग पार्ट में दिया है और आप इसे वैसे ही समझो। That mean ये छोटा सा क्वेश्चन थ्री क्वेश्चंस का कलेक्शन है। अब नेक्स्ट पार्ट है, it was appointed to determine the criteria to identify the socially and economically backward classes in India. इसको अपॉइंट क्यों किया गया का ये आंसर मैं दे रही हूँ, इसलिए अपॉइंट किया गया ताकि डिटरमाइन किया जा सके उस क्राइटेरिया को और आइडेंटिफाई भी किया जा सके कि वो कौन है जो सोशली और इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस है इंडिया के, और साथ साथ recommended these steps to be taken for their advancement. अब यहाँ से यहाँ तक, यहाँ तक ही आपका उस क्वेश्चन का पार्ट मैंने दिया कि क्यों जो है इसको शुरू अपॉइंट क्यों किया गया, और यहाँ से जो मैं आपको दे रही हूँ रिकमेंडेड दीज स्टेप्स, तो ये इस क्वेश्चन के लिए मैं दे रही हूँ what were the major recommendations of the commissions, यानी मंडल कमीशन ने क्या सलाह दी, इसे बनाया गया और बनाने का मकसद मैंने आपको बता दिया। अब इसके सलाह क्या थे, तो आप ध्यान से देखना शुरू करो, यहाँ से है इसके सलाह, ठीक है। तो in recommended recommended these steps to be taken for their advancement. किन के एडवांसमेंट, तो वही सोशली बैकवर्ड और जो socially and economically backward classes के एडवांसमेंट के लिए। तो इन्होंने सलाह दी कि ये है क्या कि तो इन्होंने बोला कि the commission gave its report in 1980, 1979 में इसको गठित किया गया था और इन्होंने एक साल के अंदर ही अपनी रिपोर्ट दे दी, और जो कि 1980 में है कि मेनी रिकमेंडेशंस, और उन रिकमेंडेशन में इनकी सलाह जो थी वो क्या था, तो one of these was the 27% of the government job to be reserved for the socially and economically backward classes. यही उनका सबसे बड़ा रिकमेंडेशन था कि 27% जो है गवर्नमेंट जॉब में इनकी पोजीशन को रिजर्व कर दिया जाए। दैट मीन कि जो आप सुनते हो ना आरक्षण कि भाई कम मार्क्स आने पर भी आ, जो है उनको मिल जाएगा एडमिशन, वो आगे बढ़ पाएँगे, जबकि उनका कट ऑफ लिस्ट ज़्यादा होता है बाकी के लिए। तो ये था उनका रिकमेंडेशन कि 27% जो है वो ये करेंगे गवर्नमेंट जॉब में उनको रिजर्व पोजीशन दिया जाएगा। तो ये इनकी मेन रिकमेंडेशन थी, ठीक है। और ये मेन रिकमेंडेशन आगे कैसे काम आती है वो मैं आपको बता दूँ, जो मैं यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन के तौर पे आपको दे रही हूँ। हालाँकि जब आप पहला चैप्टर खोलते हो ना तो ये है आपका पेज 79 और वहीं पे शुरुआत होती है ऑफिस memorandum की। आप डेफिनेटली ये पेज नंबर 79 चेक करना। मैं चाह रही थी कि मैं यहाँ दे दूँ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं पीडीएफ ओपन ही नहीं कर पा रही हूँ इस वक्त, किसी वजह से कुछ प्रॉब्लम है, तो अदरवाइज़ मैं उसके कट यहाँ डाल देती। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि ऑफिस memorandum है क्या।
तो अगर आप पेज 79 पे जाते हो ना सिविक्स के, तो उसमें आप देखना कि एक बॉक्स जैसा बना हुआ और ये बिल्कुल आपको दिख जाएगा। ये जो Office memorandum है आपको वहाँ पिंक कलर से लिखा हुआ दिखने वाला है। तो इसमें क्या होता है, जो भी नियम बन चुका होता है या बनने के लिए आ चुका होता है तो वो कहलाता है Office memorandum. सी, इसे मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूँ कि जैसे मैंने अभी आपको MANDAL COMMISSION की बात बताई, MANDAL COMMISSION ने तो 1979 में उसको बनाया गया और 1980 में उन्होंने सलाह भी दे दी, लेकिन 1980 में सलाह दे भी दी ना तो वो थोड़ी कानून बन गया, वो सिर्फ सलाह था। और आपको मैं बता दूँ कि 10 साल इस पे बहस हुई। आपको भी मैंने बताया ना कि 1980 में उन्होंने अपनी सजेशंस को सबमिट कर दिया गवर्नमेंट को, जो गवर्नमेंट ने बनाया था, लेकिन उसको उस पर बहस होती थी पार्लियामेंट में, वो मुद्दा आता था क्योंकि वो उन्होंने क्या बोला था कि रिजर्वेशन कर दीजिए, आरक्षण दे दीजिए, लेकिन पार्लियामेंट में वो मुद्दा आता था लेकिन वो मुद्दा पास नहीं हो पाता था। तो इसे पास होने में 10 साल लग गए। आप देख रहे हो यहाँ मैं बता रही हूँ, यहाँ मैंने ब्रैकेट में एक डेट डाला है ऑन थर्टीन अगस्त 1990। ये डेफिनेटली आप वहाँ पेज पे जाके चेक करो तो आपको समझ में आएगा। तो वो उस पर 10 साल तो वो उस वो कानून बना ही नहीं, उस पर सिर्फ बहस हो रही थी। लेकिन जब वो कानून बन गया, बनकर सामने आया, तो वही कहलाता है Office memorandum. That mean कि जब तक वो कानून नहीं बना था वो सिंपल सी चीज़ थी, लेकिन वो जब कानून बन गया, रिकमेंडेशन जब एक Office से निकला हुआ memorandum हुआ, तो I mean उस कानून को ही हम बोल रहे हैं Office memorandum. That mean प्रधान मंत्री के Office से ये चीज़ निकला और, और इस पर सिग्नेचर हमारे प्रेसिडेंट साहब का रहा। उन्होंने इसे Office memorandum बना दिया और फिर ये पूरे इंडिया में लागू हो गया। तो ये वो डेट था जिस दिन MANDAL COMMISSION के दिए सलाह को लागू किया गया, वो दिन था 13 अगस्त 1990 रिजर्वेशन। ठीक है, तो इससे तो आपको वैसे ही अंदाज़ा लग गया कि 10 साल पहले वही चीज़ जो मंडल जी ने सलाह दी थी उसको कानून बनने में, memorandum बनने में लग गया 10 साल का वक्त। इस पे बहस होती थी, बातचीत होती थी। तो ये तो मैंने इतनी देर केवल आपको क्या समझाया Office memorandum है क्या। तो Office memorandum जब बनता है ना तो आप बुक में जब देखोगे ना तो कुछ इस तरह के बॉक्स में आपको यहाँ उसका डेट, कौन सा memorandum है, सारा कुछ आपको यहाँ लिखा हुआ दिखने वाला है। मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप ज़रूर उसे चेक करो। यहाँ मैं दिखा नहीं पा रही हूँ, अब मैं यहाँ दे दूँ ये है क्या, a communication issued by an appropriate authority stating the policy or decisions of the government. यानी Office memorandum क्या है, तो एक कम्युनिकेशन का तरीका। अब सिटीजन्स को तो पता नहीं है कि रिजर्वेशन है क्या नहीं है, तो ये Office memorandum निकाल दिया जाता है। 10 साल तक बहस हुई, इस पर कुछ नहीं, नहीं कानून नहीं बना, लेकिन 10 साल के बाद जब वो कानून बना तो एक कम्युनिकेशन इशू किया गया एक अप्रोप्रिएट अथॉरिटी के द्वारा। ऑब्वियसली वो अथॉरिटी कौन है हमारे देश में, तो जो चुनी हुई सरकार होती है वो बहस करती हैं और बाकी लोगों के साथ, और साथ-साथ इस पे जैसे मैंने अभी फर्स्ट क्वेश्चन में ही बोला कि प्रेसिडेंट साहब की बहुत इम्पोर्टेंस होती है, फॉर्मल हेड कंसीडर किए जाते हैं।
तो अब यहाँ पर आप देखो कि ये जो है थर्टीन अगस्त नाइनटीन नाइन्टी को ये रिजर्वेशन जो है पारित हुआ और कानून बन गया। तो ये बन गया Office memorandum. Office memorandum में बाकायदा डेट मेंशन होगा और बाकी चीज़ें भी मेंशन होंगी। जैसे मैंने अभी आपको यहाँ पर जितनी भी चीज़ों के बारे में आपको बताया, स्टार्टिंग से एंड तक वो एक्चुअली एक साथ में जोड़ कर ही आपको दे रही हूँ, सो that कि आप एक सीरीज़ वाइज आगे चलो। अब यहाँ चीज़ें ख़त्म नहीं हुई है, यहाँ से आप देखना, यहाँ से फिर से शुरू है। आप वैसे अगर नोटिस करते हो तो मैं पूरे में आरक्षण मुद्दे के बारे में बात कर रही हूँ, बट हाँ उसकी शुरुआत कैसे हुई, किसने ये सजेशन दिया और फिर उस सजेशन को नियम बनने में कैसा वक्त लगा, तो यहाँ मैंने Office memorandum के बारे में आपको बताया। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे जा रही हूँ जो उसी से रिलेट करता है। The government issued an order on thirteen August nineteen ninety, what was the order? तो यही चीज़ जो मैंने अभी आपको बताया कि ये जो है थर्टीन अगस्त को गवर्नमेंट ने इशू किया, वो जब इशू हुआ तो वो कहलाया Office memorandum, लेकिन जब वो इशू हुआ तो उसमें क्या था, तो अब फिर से वही चीज़ मैं यहाँ दे रही हूँ। और ये टॉपिक देने का मेरा मोटिव वही है, ये मैं वहाँ ऊपर भी दे चुकी हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं और भी थोड़ा सा सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस को हाईलाइट करना चाहती थी, इसलिए मैंने ये दिया है। अब यहाँ पर आंसर है on thirteen August 1990 the government of India issued an order. This order, और ये ऑर्डर को हम क्या बोलते हैं, Office memorandum, अभी मैंने ऊपर बताया ना। और the order announced a major policy decisions, और ये जो ऑर्डर Office memorandum जो निकला इसमें बहुत से बड़े पॉलिसी डिसीजन थे, और वही सलाह जो कि ऊपर मैंने आपको दिखाया था कि MANDAL COMMISSION ने ये सलाह दिया था उसको मान लिया गया, लेकिन 10 साल बाद फिर वो कानून लागू हुआ। अब यहाँ देखो, it said that 27% of the vacancies in civil post and services under the government of India are reserved for the socially and economically backward classes. तो ये कहा गया कि 27% जो भी गवर्नमेंट जॉब की सिविल पोस्ट की वैकेंसीज होगी वो जो है रिजर्व किया जाएगा किसके लिए, तो socially and backward sorry economically backward classes, that is S E B C. कभी कभी ये शॉर्ट फॉर्म भी आता है तो आप ध्यान रखना। हालांकि इससे रिलेटेड मैंने एक छोटा सा क्वेश्चन और आगे भी डाला है क्योंकि एज I told कि बहुत इंपॉर्टेंट है तो मैंने उसे डाल दिया है। अब आगे फिर आप देखो, जैसे मैंने बताया कि MANDAL COMMISSION के बारे में बहुत ब्रॉडली इसमें बात कर रही हूँ, who were against MANDAL COMMISSION. अब क्वेश्चन ये आता है कि जैसे आपने देखा कि सोशली एस ई बी सी को बहुत सा मिला, that mean S C और एस टी को बहुत, अ, 27% रिजर्वेशन मिल गया, आरक्षण मिल गया, तो बहुत से लोग नाखुश भी हुए। तो वही चीज़ है कि कौन अगेंस्ट थे MANDAL COMMISSION के सजेशन से, रिकमेंडेशन से, और क्यों नाखुश थे। तो ये यहाँ पर मैं दे रही हूँ, those, uh, people who were not benefited were against MANDAL COMMISSION. Obvious है, सीधा सा आंसर है कि वो लोग जि-, जिनको इससे फ़ायदा नहीं हो रहा था वो इसके अगेंस्ट थे। उन्हें लगता था ये बेकार की चीज़ है, किसी को ज़्यादा फ़ायदा दिया जा रहा है। बहुत सी आवाज़ें उठी, कहा जाने लगा कि भाई ये तो इक्वालिटी के अगेंस्ट चीज़ है, अगर हम इक्वालिटी को प्रमोट करते हैं तो क्यों हम किसी को आरक्षण देते हैं। तो एक्चुअली ये उनका जो है एकदम बड़ा मुद्दा था और वो काफ़ी अगेंस्ट थे इसके। तो अब यहाँ पर आप देखो कि these were reasons, वजह क्या थी उनकी, ज़रा आप देखना शुरू करो। तो वजह मैं यहाँ आपको दे रही हूँ। Some of the people felt that this commission's recommendations were quite unfair. बहुत से लोगों का ये कहना था कि इस जो है मंडल कमीशन की जो सलाह है, रिकमेंडेशन है, वो एकदम अनफेयर है, एकदम सही नहीं है। सेकंड उनका ये कहना था it would deny equality of opportunity to those who did not belong to backward communities. उनका ये कहना था ये तो इक्वालिटी को मना किया जा रहा है, अनइक्वालिटी की जा रही है, ये उनको डिनाई किया जा रहा है जो कि बैकवर्ड कम्युनिटी से बिलोंग नहीं करते, जो कि बैकवर्ड कम्युनिटी के नहीं है, तो उनको तो ये बेनिफिट नहीं दिया जा रहा है, तो ये तो गलत बात है। दूसरी चीज़ है third point, they would be denied job if even though they could be more qualified. उनका ये भी कहना था कि वो दे वुड दैट मीन वो जो डिनाइड कर रहे थे, उनका ये कहना था कि वो लोग जो ज़्यादा क्वालिफाइड होंगे और ज़्यादा अच्छी कंडीशन में होंगे फिर भी उन्हें जॉब नहीं मिलेगा, क्योंकि उनका वो जॉब कौन ले चुका होगा, तो एस सी बी सी जो कि सोशली और इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस की बात की गई है, एस टी एस सीज की बात की गई है। तो ये उनकी प्रॉब्लम थी, यानी ये वो लोग थे जो कि अगेंस्ट थे मंडल कमीशन के। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो छोटा सा दे रही हूँ और आप देखो, ये है question number six, who have the power to interpret the constitutions of the country. किसके पास ये पावर है जो हमारे देश के संविधान को इंटरप्रेट कर सके, ट्रांसलेट कर सके, बता सके कि उसमें है क्या। तो obviously the Supreme Court and the High Court have power to interpret the constitution of the country. तो संविधान में जो लिखी गई चीज़ है, जो क्लॉजेज हैं, उसको इंटरप्रेट करने का अधिकार किसके पास है, तो सुप्रीम कोर्ट या देश के हाई कोर्ट के पास ही अधिकार है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मैं आगे चलूँ, why does the political executives have more powerful या फिर more power than the permanent executives. अब क्वेश्चन ये है, तो इस क्वेश्चन की तरफ मैं आगे बढ़ूँ इससे पहले मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना पसंद करूँगी। और अगर आप स्टैंडर्ड में आपको याद हो तो मैंने एट स्टैंडर्ड में भी इसे बता दिया था कि है क्या। तो मैं आगे बढ़ूँ, हालांकि मैं पहले चाहती थी कि मैं छोटे से क्वेश्चन अलग से दे दूँ, बट मैंने यहाँ दिया नहीं और मैं डायरेक्टली उसके बारे में बात थोड़ा सा कर लूँ कि ये जो होते हैं पॉलिटिकल, यहाँ तो एक सिंपल सा मैंने एक छोटा सा आंसर दे के ख़त्म कर दिया है कि जो वन मार्क्स में अगर आता है तो आपको दिया देना है। लेकिन ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये मैंने लॉन्ग फॉर्म में दिया है, जो कि अगर बड़े क्वेश्चन में आता है तो इसी के साथ ऐड किया जाता है, केवल ऊपर के पार्ट को मैंने इसमें डाला है।
तो पॉलिटिकल excutive और परमानेंट excutive है कौन, तो वो ध्यान से मैं आपको यहाँ समझा रही हूँ। Political executives and permanent executives. तो पॉलिटिकल excutive वो कहलाते हैं जो रिप्रेजेंटेटिव्स चुन कर जाते हैं, जिनको सिटीजन्स चुनती है। That mean जितने भी जो नेता आप जिनको, जो इलेक्शन में जीत ले जाते हैं, तो वो जो होते हैं वो पॉलिटिकल excutive कहलाते हैं। और परमानेंट excutive कौन है? तो सारे सिविल सर्वेंट्स, जैसे जो भी नौकरी कर रहे हैं, गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं ना, I I A S, I P S, I F S, तो जितने भी गवर्नमेंट जॉब में लोग हैं वो कहलाते हैं परमानेंट executives। अब फिर से ध्यान से सुनना कि पॉलिटिकल executives के पास ज़्यादा पावर होता है। क्यों ज़्यादा पावर होता है? क्योंकि वो लोग चुनकर आते हैं और हमारी डेमोक्रेसी में रिप्रेजेंटेटिव्स की कीमत बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि माना यह जाता है कि उतने सारे लोगों ने उन्हें चुना है। तो परमानेंट excutive जो होते हैं वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं, I A S, I P S, I F S होते हैं। तो ऐसा नहीं कि इनकी कीमत कम होती है, लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात है कि ये जो है पॉलिटिकल excutive से कम वैल्यूबल होते हैं और ये परमानेंट excutive पॉलिटिकल excutive से कम वैल्यूबल क्यों होते हैं? तो सिंपली इसका जवाब है, अगर यही क्वेश्चन पलट दिया जाए कि क्यों, why why does permanent executives have less power than the political executive, सिर्फ पलट दिया जाए और यहाँ मोर की जगह लेस कर दिया जाए और ये परमानेंट excutive को यहाँ पॉलिटिकल excutive की जगह डाल दिया जाए और पॉलिटिकल excutive को परमानेंट की जगह डालकर और यहाँ मोर की जगह लेस पावर डाल दिया जाए, तो इसका आंसर होगा क्यों? क्योंकि परमानेंट excutive जो है इलेक्ट होकर नहीं आते, तो इसलिए इनके पास पावर कम होता है। लेकिन परमानेंट excutive बहुत नॉलेजेबल होते हैं, इनका कार्यकाल भी बहुत बड़ा होता है। आप तो ये जानते ही हो ना कि गवर्नमेंट जॉब जो होता है वो कितने साल के लिए होता है, सिक्सटी ईयर के लिए होता है, और पॉलिटिकल excutive का कार्यकाल पाँच साल के लिए ही होता है। हाँ, वो पाँच साल के बाद फिर से इलेक्शन में आए और फिर से उन्होंने विन कर लिया तो वो फिर दूसरी बार भी रह सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि एक बार विन कर लिया तो वो एकदम लगे हुए हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन परमानेंट excutive जो होते हैं उनका कार्यकाल सिक्सटी ईयर का होता है। तो ऐसी ही चीज़ मैं नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ देने वाली हूँ। यहाँ सिर्फ मैंने एक छोटा सा फॉर्मेट समझाने की कोशिश की कि पॉलिटिकल excutive और परमानेंट executives हैं क्या, ठीक है। तो ये दोनों गवर्नमेंट excutive के दो पार्ट होते हैं। अगर सिर्फ executives क्या हैं, excutive के कितने पार्ट होते हैं, तो वो दो पार्ट होते हैं, political executive and permanent executives. तो अब यहाँ पर मैं इसका आंसर दे रही हूँ, क्यों पॉलिटिकल excutive मोर पावरफुल होते हैं परमानेंट से, because political executives are direct elected by the people as representative, क्योंकि इनको जनता चुनती है इसलिए ये ज़्यादा पावरफुल होते हैं, जबकि परमानेंट excutive तो जॉब कर रहे होते हैं तो इसलिए वो उतने पावरफुल नहीं होते जितना कि पॉलिटिकल executives पावरफुल होते हैं। Your next question is differentiate between political and permanent executives. तो ये बहुत बड़ी बात है और इसलिए आई मीन बड़े क्वेश्चन के तौर पे मैं यहाँ दे रही हूँ कि दोनों में ये डिफ्रेंशिएशन है, ठीक है। ऑलमोस्ट दोनों के मैं फाइव फाइव पॉइंट दे रही हूँ, जो कि एज I told कि ये बड़ा क्वेश्चन भी है और बहुत ज़रूरी भी है। तो अब सुन ले कि पॉलिटिकल executives क्यों पावरफुल होते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, executives who are elected by people for a specific period are called political executive.
तो excutive जो होते हैं, यानी पॉलिटिकल excutive जो होते हैं, वो इलेक्ट किए जाते हैं पीपल के द्वारा और स्पेसिफिक पीरियड के लिए। यानी जैसे मैंने बोला फाइव ईयर के लिए वो चुने जाते हैं, हाँ फिर अगर वो विन कर जाएं तो फिर वो आगे भी जा सकते हैं। और इनको हम कहते हैं, यानी एक फिक्स पीरियड के लिए, छोटे टाइम के लिए जो होते हैं उनको हम कहते हैं पॉलिटिकल एक्सक्यूटिव्स। यहाँ एग्जाम्पल मैंने दिया है political leaders like prime minister, councils of ministers and so on. यानी जितना भी नेता चुनकर जाते हैं वो जितने भी हों सारे पॉलिटिकल excutive कहलाते हैं। जरूरी नहीं कि पार्ले एम पीज़ केवल हों, एम एल ए भी अगर हैं जो कि स्टेट में चुने जाते हैं तो वो भी पॉलिटिकल excutive कहलाते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ मैंने एग्जाम्पल के लिए डाला है ताकि आप जल-, जल्दी समझ जाओ कि prime minister and councils of minister जो कि रूलिंग पार्टी को यहाँ मैंने डाला, बट जितने भी चुनकर जाते हैं ना वो पॉलिटिकल एक्सक्यूटिव्स ही कहलाते हैं। हाँ, रूलिंग पार्टी का नाम देने की ये वजह भी थी कि, अ, यही तो सारा काम कर रहे होते हैं। पावर एक्चुअली रियल पावर जो है वो रूलिंग पार्टी के हाथ में होता है, इसीलिए रूलिंग पार्टी के ही होते हैं प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल्स ऑफ मिनिस्टर, तो इसलिए मैंने उनका नाम दे दिया है। Third point, they remain in office only so long as they uh, command the confidence of the majority member of parliament. ये तभी तक सत्ता में रह सकते हैं, यानी जो गवर्नमेंट के Office हैं वहाँ पर ये तभी तक रह सकते हैं जब तक इनका कमांड हो कॉन्फिडेंस ऑफ मेजॉरिटी में। कॉन्फिडेंस ऑफ मेजॉरिटी यानी कि जब तक इनके पास मेजॉरिटी ऑफ पावर हो। अगर किसी वजह से इनकी मेजॉरिटी ख़त्म हो जाती है पाँच साल से पहले ही, जैसे कोलिजन गवर्नमेंट होता है ना, तो कोलिजन गवर्नमेंट में कई बार क्या होता है कि जो दूसरी पार्टी है वो हाथ अपना पीछे कर लेती है, तो वैसे केस में ये इन्हें अपने पद से बाहर निकलना पड़ता है, हटना पड़ता है। तो ये यहाँ कहने की बात है कि जब तक कॉन्फिडेंस ऑफ मेजॉरिटी इनके पास होती है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, तब तक ही Office में रहते हैं। जबकि अभी मैंने आपको क्या बोला, परमानेंट excutive जो होते हैं उनका कार्यकाल साठ साल का होता है। तो इस तरह से ये सेकंड पॉइंट यहाँ भी ये साबित होता है कि इनका काम का टाइम क्या होता है, बहुत छोटा होता है। Your next point is they are answerable to the people for all consequences for their decisions. और इनकी सबसे बड़ी चीज़ होती है कि जो भी ये डिसीजंस लेते हैं, जो भी ये फैसले लेते हैं, ये जनता के प्रति ये ज़िम्मेदार होते हैं, आंसरेबल होते हैं, जो भी डिसीजंस ये ले रहे होते हैं। जैसे अभी अभी के कॉन्टेक्स्ट में अगर मैं बता दूं कि लॉकडाउन और फिर अनलॉक पीरियड भी शुरू हो चुका है, कब करना है, क्या करना है, आ, कितने केसेस बढ़ रहे हैं, क्यों बढ़ रहे हैं, तो ये सारी जिम्मेदारी इन्हीं की है। और यार मैं यहाँ ये आपको बता दूँ तो ये जो आप सुन रहे हो कि भाई लॉकडाउन शुरू करना है, जो मोदी जी ने बताया कि भाई अब लॉकडाउन करने वाले हैं और फिर अब अभी के टाइम पे अनलॉक पीरियड शुरू हो चुका है, तो अनलॉक पीरियड शुरू हो चुका, लॉकडाउन पीरियड जो शुरू हुआ था, तो क्या मोदी जी अपनी मर्जी से लगाए जा रहे हैं? नो, मोदी जी पॉलिटिकल excutive हैं, उनके पास पावर है, लेकिन उनको ये सलाह जो दे रहे हैं, जिनकी सलाह को वो मान रहे हैं, वो परमानेंट एक्सक्यूटिव्स हैं, वो इन पर रिसर्च करते हैं, सारी चीज़ उन्हें बताते हैं कि क्या करना है। तो मैं ये यहाँ पर क्लियर करूँ कि पॉलिटिकल एक्सक्यूटिव्स बहुत पावरफुल होते हैं, लेकिन परमानेंट एक्सक्यूटिव्स पावरफुल तो नहीं होते, लेकिन बहुत नॉलेजेबल होते हैं, क्योंकि इन्होंने पिछले साल से कई बार काम किया है। और मैं यहाँ एक चीज़ और बता दूँ कि पॉलिटिकल एक्सक्यूटिव्स को उनके पद से पाँच साल के बाद हटना भी पड़ सकता है, लेकिन ये जो I A S, I P S, I F S हैं, इनका तो साठ साल का कार्य पीरियड होता है, उनके एज के साठ साल तक का, तो वो पार्टियाँ तो आती जाती रहेंगी, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी जो है गवर्नमेंट बनाएगी, लेकिन ये जो लोग होते हैं ना, ये आ, सत्ता में रहते ही हैं बने हुए। That mean कि भले जो जैसे ऐसे बोल सकते हो ना कि स्टूडेंट्स तो पढ़ पढ़ कर निकलते जाते हैं, बट टीचर्स तो वहीं होते हैं। तो वैसे ही कुछ यहाँ, हालांकि ये डायरेक्टली इसका एग्जाम्पल नहीं है क्योंकि कोई स्टूडेंट सेलेक्ट होकर नहीं आता, लेकिन समझाने के लिए बता रही हूँ। कुछ वैसे समझो कि जो रूलिंग पार्टी हैं वो तो चेंज हो सकती हैं, पाँच साल के बाद हो सकता है कोई और आ जाए, लेकिन ये जो पॉलिटिकल सॉरी परमानेंट excutive होते हैं वो बने रहते हैं और वो इनकी सलाह देते हैं। अब इतनी सारी जानकारी मैंने सिर्फ आपको इस पॉइंट पे क्यों दी, तो इसलिए कि ये आंसरेबल होते हैं। आंसरेबल होते हैं that mean जैसे मैंने बोला कि मोदी जी ने खुद से ये ना तो अनलॉक लगाया और ना ही अनलॉक सॉरी लॉकडाउन किया और ना ही अनलॉक कर रहे हैं। ये उनको सलाह उनके जो है परमानेंट excutive दे रहे हैं, उनके जो असिस्टेंट के तौर पे आई ए एस आई काम कर रहे होते हैं ना, वो उन्हें सलाह देते हैं। लेकिन अगर किसी भी तरह की खामी होती है तो ज़िम्मेदार कौन होते हैं, तो वही पॉलिटिकल excutive यानी मोदी जी ही ज़िम्मेदार कहलाएंगे किसी भी तरह के चीज़ के लिए। और कुछ अच्छी भी चीज़ होती है तो पीठ किन की थपथपाई जाती है, गवर्नमेंट की, उनकी नहीं जिन्होंने उन्होंने उनकी मदद की, क्योंकि वो उनके असिस्टेंट के तौर पे काम कर रहे हैं। तो कौन काम कर रहे होते हैं, तो वही परमानेंट एक्सक्यूटिव्स यानी गवर्नमेंट जॉब को करने वाले लोग। अब यहाँ पर मैं बताऊँ next sorry point, they are more powerful, they take all final decisions but not knowledgeable as permanent executives can. तो ये जो होते हैं यानी जो पॉलिटिकल excutive होते हैं बहुत पावरफुल होते हैं और ये सारे फाइनल डिसीजन यही लेते हैं, लेकिन ये उतने नॉलेजेबल नहीं होते जितने कि परमानेंट excutive होते हैं। तो इस तरीके से पॉलिटिकल excutive का रोल है। अब हम बात कर लें परमानेंट एक्सक्यूटिव्स कौन होते हैं और उनका क्या रोल होता है। The permanent executives are salaried civil servant who are appointed on a long term basis. Permanent executives जो होते हैं वो सैलराइड सिविल सर्वेंट होते हैं, that mean उन्हें सैलरी मिल रही होती है, जो कि एक लंबे टाइम के लिए uh, जो है अपॉइंट किए जाते हैं। ये लंबा टाइम कितना होता है, तो वही सिक्सटी और सिक्सटी फाइव ईयर्स, जो कि बढ़ जा रहा है डेट, आई मीन उनका जो वर्किंग पीरियड है, बट 60 ही आपको कंसीडर मैं करके बता रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर आ, उनके वर्किंग एज को नहीं बताया गया है, लेकिन आप जानते हो कि गवर्नमेंट जॉब में जो है 65 बढ़ा दिया गया है, जो कि पहले 60 ही था, तो उतने टाइम के लिए परमानेंट एग्जीक्यूटिव जो है अपॉइंट होते हैं। अब अगर किसी के दिमाग में आ रहा है कि कोई गड़बड़ी करें तो हाँ, गड़बड़ी करें तो फिर उनको बीच में भी हटाया जाता है गवर्नमेंट के इससे, आई I mean mean, उनको उनके जॉब से हटाया जा सकता है अगर किसी तरह की धांधली, किसी तरह की ऐसे गलत चीज़ के आरोप में पकड़े गए हों तो वो एक अलग प्रोसीजर होता है, वो फिर जुडिशरी पे हम चले जा रहे हैं। तो यहाँ पर बेसिक सी चीज़ पे हम बात कर लें। Your second point is person working in civil service services for example I A S, I F S and I P S. तो ये जो सिविल सर्वेंट होते हैं ना, जैसे मैंने बोला कि I S, I I F S और I P S officer जो होते हैं, ये लोग एक्चुअली हमारे गवर्नमेंट की मदद कर रहे होते हैं एज असिस्टेंट, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट कहता है they remain in office even when the ruling party changes, their tenure of office is fixed. ये जो है Office में बने रहते, इवन रूलिंग रूलिंग पार्टी जो है वो चेंज हो सकती है, क्योंकि हर पाँच साल में इलेक्शन होगा और अगर वो नहीं विन करते हैं तो वहाँ से उनको हटना पड़ता है रूलिंग पार्टी को, यानी पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स को। लेकिन ये उसी Office में रहते हैं, their tenure of office is fixed, इनका जो कार्यकाल होता है Office में फिक्स होता है। जैसे मैंने बोला कि अभी बढ़कर जैसे सिक्सटी फाइव ईयर्स हो गया है, तो वो उनके एज का, that mean उनका एज जब सिक्सटी फाइव हो जाता है तब तक वो उस Office में बने रहते हैं। तो इस तरह से ये इनका कार्यकाल बहुत बड़ा होता है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है they are not answerable to the people but knowledgeable. ये जनता के प्रति इनकी कोई जिम्मेदारी वैसी नहीं होती है, डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबल नहीं होते, नहीं होते इन द सेंस कि ऐसा कह दूं कि भाई आई I P S officer हैं और अगर आपके यहाँ कुछ हो रहा है तो वो जिम्मेदार नहीं। हाँ, वो इनडायरेक्टली जिम्मेदार होते ही हैं वहाँ के लिए, लेकिन अगर मान लो किसी स्टेट में कुछ हो रहा है तो और किसी दंगे हो गए, कुछ हो गए, तो ऑब्वियस है आई जो वहाँ के I P S officer होंगे उनसे ही क्वेश्चन किया जाएगा। लेकिन जब बात होगी ना कि किन के कौन अच्छा नहीं है, तो वहाँ की गवर्नमेंट अच्छी नहीं है, उन्होंने अच्छे से काम नहीं किया, वो बिल्कुल ध्यान नहीं देती, तो आंसरेबल इस सेंस में कह रही हूँ, ठीक है। तो वो सारी की सारी जिम्मेदारी जो चुने हुए प्रत्याशी होते हैं उनके ऊपर आती है। तो इस तरीके से यहाँ पर इस सेंस में यहाँ पर आपको बताया गया कि they are not answerable to the people but knowledgeable. ये डायरेक्ट आंसरेबल नहीं होते, लेकिन ये काफ़ी नॉलेजेबल होते हैं और अपने नॉलेज का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। ये next point, they are less powerful. ये मैंने ऊपर भी आपको बताया कि कई बार ये क्वेश्चन पलट कर भी आता है। They are less powerful, they don't take decisions, instead they assist political executives. ये जो है कम पावरफुल होते हैं, हालांकि ये सारे डिसीजंस में असिस्ट करते हैं, सारा सलाह <coughs> सॉरी डियर, ये सारे डिसीजंस जो है लेते हैं, सारे सलाह पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स को देते हैं। डे टू डे में क्या काम करना है, कैसे करना है, वो सारा सलाह इनका होता है। लेकिन हाँ, ये पावरफुल नहीं होते इन द सेंस कि ये उस, मतलब उस फैसले को लागू नहीं कर सकते। ये लागू करने का अधिकार पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स के पास होता है, इसलिए इन्हें लेस पावरफुल कहा गया। एक बार आप देख लो, Instead of they assist political executive in carrying out day to day administration. हालांकि ये पावरफुल कम होते हैं, लेकिन फिर भी ये हर एक एक्टिविटी के लिए आपके लीडर्स को बताते हैं। तो जब भी आज के बाद जितने भी डिसीजंस आप सुनोगे ना कि प्रधानमंत्री जी ने ये लिया या यहाँ के मंत्री ने ये लिया या मुख्यमंत्री जी ने ये लिया, तो वो सारे डिसीजन एक्चुअली वो नहीं ले रहे, सॉरी डिसीजन तो वो ले रहे होते हैं, लेकिन उनको सलाह कौन दे रहा होता है? तो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स को सलाह देने वाले को ही हम कहते हैं परमानेंट excutive, यानी I A S, I P S, I F S अधिकारी जो होते हैं, जो उन्हें असिस्ट कर रहे होते हैं। ठीक है। Your next question, what do you mean by the judiciary? तो जुडिशियरी है क्या? तो all court at different levels in a country put together are called judiciary. जितने भी लेवल के कोर्ट हैं कंट्री में, वो सारे कोर्ट्स को एक साथ जुडिशियरी कहा जाता है। जितने भी कोर्ट हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हैं, हाई कोर्ट हैं, या फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो कोर्ट होते हैं, क्रिमिनल और कोर्ट वगैरह के बारे में जो आप सुन चुके हो, जूनियर में आपने पढ़ा भी है, तो वो सारे कोर्ट्स के बारे को मिलाकर हम जुडिशियरी कहते हैं। यहाँ मैंने एक्सप्लेन इसलिए नहीं किया कि आपके चैप्टर में भी बहुत एक्सप्लेनेशन इसके बारे में नहीं है अभी। और मुझे याद है कि मैंने जब स्टैंडर्ड एट में आपको पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि एक्सप्लेनेशन आपको यहीं पढ़ना है, आगे जाकर इसके बारे में थोड़ी-थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको लेते जानी है। तो बेस आपका होपफुली बन चुका है, आपने पढ़ा है उसके बारे में। इस चैप्टर में तो मैं बहुत डील नहीं कर रही हूँ कोर्ट्स के बारे में। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे चलूँ, जो कि स्मॉल क्वेश्चन ही है, बहुत इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन भी आपने पढ़ा है स्टैंडर्ड एट में। व्हाट यू मीन या what you understand by the public interest litigation. इसको कई बार शॉर्ट फॉर्म में पी आई एल कहते हैं। अगर आप अपने मेमोरी को थोड़ा सा ध्यान दो तो आपको याद आ जाएगा कि पी आई एल आपने पढ़ा है, public interest litigation. Public interest litigation है क्या? तो ये पब्लिक के इंटरेस्ट की चीज़ कही जाती है। पहले तो आंसर देख लो, फिर मैं एक एग्जांपल आपको बताती हूँ। Anyone can approach the court if public interest is hurt by the action of the government. This is called P I L या पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। यानी कोई भी आदमी कोर्ट को अप्रोच कर सकता है अगर उसके इंटरेस्ट को किसी भी एक्शन से हर्ट किया जा रहा है, एक्शन ऑफ गवर्नमेंट से तो हर्ट किया, अगर किसी भी वजह से हर्ट हो रहा है कोई भी आदमी, तो वो कोर्ट में एक पी आई एल दायर कर सकता है और उस पर विचार विमर्श करके उसकी बात सही है या नहीं है। ऑब्वियस है ये अधिकार तो फिर जुडिशरी का होता है। सॉरी डियर, आ, मैंने थोड़ा सा इसे भगा दिया। तो ये यहाँ पर मैं बता रही थी कि अधिकार किसका होता है, जुडिशियरी का होता है। तो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन को अगर मैं अभी करंट एग्जांपल से समझाना चाहूँ ना, तो मैं आपको बता दूँ, अभी एक, एक बड़ा केस चल रहा है सुशांत, सुशांत मर्डर केस। इसमें एक रिया नाम की जो है एक्ट्रेस का आ रहा है कि उन्होंने ये किया है। तो आपको पता है रिया के सहयोगियों ने एक पीआईएल दायर किया है कोर्ट में। अभी की मैं बता रही हूँ, अभी जो मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ इसी दौरान दो दिन पहले उन्होंने पीआईएल दायर किया है। पता है उन्होंने पीआईएल क्या दायर किया है कोर्ट में? तो उन्होंने क्या कहा है कि अगर वो दोषी हैं या नहीं है, ये तो अभी साबित नहीं हुआ है, ये तो बाद में साबित होगा, लेकिन जो मीडिया है ना उन्हें दोषी बना रही है, तो ये उन, उनको आहत कर रहा है। तो ये उन, ये वो अपने इंटरेस्ट के लिए वो कहाँ उन्होंने कोर्ट में ये दाखिल कर दिया। हाँ, उस पर कोई फैसला अभी नहीं हुआ है क्योंकि अभी दो दिन हुए हैं। और ये ही है पीआईएल, यानी हर आदमी को ये अधिकार है कि अगर उसको लगता है कि उसके साथ कुछ गलत हो रहा है और उसके, उसके, उसकी मानहानि की बात है या किसी भी तरह का चीज़ है, तो वो पीआईएल दाखिल कर सकता है। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कहते हैं। और जानते हो, रिया ने अपने तरफ से ये नहीं दा-, दाखिल किया, उनके समर्थन में कोई तीन जो ऐसे समाज को के सुधारक अपने आप को वो कह रहे हैं, तो उन्होंने दाखिल किया है कि नहीं नहीं रिया के ऊपर जो है बहुत ज़्यादती हो रही है, जितना भी मीडिया जो है उसे गलत साबित कर चुका है, जनता के सामने वो दिखा रहा है। क्योंकि आप देखो न्यूज़ चैनल्स वगैरह बड़ी इन चीज़ों के ऊपर बात कर रहे हैं कि रिया दोषी हैं, रिया दोषी हैं। अब दोषी हैं या नहीं है वो बाद में देखेंगे, लेकिन हाँ अभी तो जितनी चीज़ें सामने आ रही है उससे लग रहा है, आप देखो जितने भी कमेंट्स और जितने भी चीज़ आ रहे हैं, अगर आप यूट्यूब पे उनके वीडियोस भी देखते हो तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारे कमेंट जो है नेगेटिव उनके लिए हैं कि भाई हाँ वो गलत है। तो एक्चुअली रिया अपने आप को इन सबसे बचाना चाहती है, वो प्रेशराइज फील कर रही है, ये सारी चीज़ उन्होंने पीआईएल में डाला है। अब देखना ये है कि ये पीआईएल यानी उनके इंटरेस्ट्स में डाला गया ये जो लेटर है कोर्ट में, इसका क्या असर होगा, कौन फैसला लेगा, तो जुडिशरी, इसमें कोई कुछ नहीं कर सकता, कोई गवर्नमेंट कुछ भी नहीं कर सकता। तो उनका ये कहना है, और मैं ये बता दूं वो ये चाहती हैं, इस उनका उनका आई मीन इस पीआईएल के संदर्भ में बता दूं कि उनके जो लोग हैं, उनके समर्थक जो हैं, वो चाहते हैं कि मीडिया ट्रायल बंद हो। दैट मीन मीडिया क्यों बता रहा है कि रिया दोषी है, रिया दोषी है, कि कोर्ट को करने दीजिए ये काम। तो अगर ये पीआईएल रिया के पक्ष में जाता है तो हो सकता है मीडिया में जो उनके बारे में बात हो रही है वो रोकना पड़ेगा। लेकिन हाँ, ये कब रुकेगा, अगर जुडिशरी कहे हाँ ये गलत है, तब हो सकता है कि वो रुक जाए। लेकिन अगर जुडिशरी करे नहीं भाई ये तो डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी में आप भी बोलिए वो भी बोलेंगे, जैसे कि कल शायद उन्होंने अपना भी एक इंटरव्यू दिया किसी चैनल पे, तो हो सकता है कि जुडिशरी फैसला ना भी ले उनके पक्ष में। लेकिन हाँ, ये जैसे मैंने बोला कि पीआईएल कोई भी दायर कर सकता है। होपफुली मैंने इतने छोटे से क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा आपको एलिबरेट कर दिया ताकि मैं आपको समझा सकूँ, सॉरी, ताकि मैं आपको समझा सकूँ कि पीआईएल है क्या।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो मैं आपको यहाँ दे रही हूँ, who are the cabinet ministers. Cabinet ministers किनको बोलते हैं? हालांकि इससे रिलेटेड, अ, मैं बड़े क्वेश्चंस भी दूंगी, लेकिन यहाँ मैं जैसे बोल रही हूँ कि छोटे क्वेश्चंस को ही मैं यहाँ डाल रही हूँ। अब cabinet ministers are usually top level leaders of the ruling party और पार्टीज। तो कैबिनेट मिनिस्टर जो होते हैं, इनके मिनिस्टर्स की कई सारे ग्रुप होते हैं, उनमें से कैबिनेट मिनिस्टर जो होते हैं वो टॉप लेवल के मिनिस्टर्स होते हैं रूलिंग पार्टी के। अ, जैसे कैबिनेट मिनिस्टर में कौन-कौन आ जाएंगे, होम मिनिस्टर आ जाएंगे, फाइनेंस मिनिस्टर आ जाएंगे। तो ये जो है सबसे ऊपर टॉप लेवल के जो मिनिस्टर्स होते हैं उन्हीं को हम कहते हैं कैबिनेट मिनिस्टर्स। रूलिंग पार्टी के ही होते हैं, ऑब्वियसली जो अपोजिशन में बैठते हैं उनके कोई कैबिनेट मिनिस्टर नहीं होते। Who are in charge of the major ministry, यानी कि ऐसे समझो कि जिनके पास बड़ी-बड़ी मिनिस्ट्री होती है उन सारे लोगों के समूह को हम कहते हैं कैबिनेट मिनिस्टर, और रूलिंग पार्टी के सबसे पावरफुल भी यही मिनिस्टर्स कंसीडर किए जाते हैं। Your next question is, prime minister is the one who actually exercise all governmental power and he is the head of government. ये वन मार्क्स के हिसाब से मैंने दिया कि प्राइम मिनिस्टर ही जो है वो एक्चुअली सारे पावर, और यहाँ पर अगर आंसर हु दे दिया जाए, who, uh, who exercise all governmental power, तो आंसर प्राइम मिनिस्टर होगा। और यहाँ पर मैंने एक्चुअली गवर्नमेंट को डाला है कि कौन होता है prime minister is the actually exercise all governmental power, और वो किसके हेड होते हैं, तो ऑब्वियसली वो गवर्नमेंट के हेड होते हैं। ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ कि जो भी मैं क्वेश्चन दे रही हूँ एटलीस्ट दो तीन तरीके से आप उसे ज़रूर पढ़ो, क्योंकि मैं हर क्वेश्चन को दो, एक ही क्वेश्चन को दो तीन तरीके से मैं जनरेट नहीं कर पाऊँगी। योर नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैंने आपको पहले दिया है और मैंने बोला कि इससे रिलेटेड चीज़ मैंने और दिया है, on 13 August 1990 the government of India issued the office memorandum for 27% reservation for, uh, socially and economically backward classes. तो किसके लिए दिया गया है, कौन सी चीज़ के लिए रिजर्वेशन दिया गया? Obviously civil post and services under government of India. तो सारी जगह के लिए आरक्षण नहीं दिया गया, ये सिर्फ गवर्नमेंट जॉब में, अ, जो है ऐसे लोगों को, अ, सोशली बैकवर्ड और, अ, socially and economically backward classes को 27% जो है आरक्षण का प्रावधान दिया गया। Your next question is an institution where deputies were citizens, जो, अ, यहाँ पर आपको सॉरी डिस्प्यूट नॉट डेप्यूटीज, एक institute an institutions where disputes between citizens and the government of India are finally settled. And question को ध्यान रखना, तो आंसर है सुप्रीम कोर्ट। अगर किसी तरह का विवाद हो जाए, डिस्प्यूट यानी विवाद हो जाए, और किसके बीच में, तो या तो, अ, सिटीजन्स के बीच में विवाद हो जाए या फिर सिटीजन और गवर्नमेंट के बीच में विवाद हो जाए, तो फाइनली कहाँ सेटल्ड होगा। वैसे तो छोटे कोर्ट में भी सेट फैसले होते हैं, लेकिन वो कौन सी जगह है जहाँ पर फाइनली सेटलमेंट होता है, that mean जो फैसले वो है सुप्रीम कोर्ट। इसका एक मतलब ये भी है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कहीं चैलेंज नहीं किया जा सकता। एक बार सुप्रीम कोर्ट ने कोई फैसला कर दिया तो वो फाइनल जो है फैसले कंसीडर किए जाते हैं।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, in India a national assembly of elected representative is called parliament. India में वो जो हमारी नेशनल असेंबली है, जो कि इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव की नेशनल असेंबली है, उसको हम किस नाम से जानते हैं? तो पार्लियामेंट। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, आप हिस्ट्री में पढ़ोगे कि अलग-अलग देश की पार्लियामेंट के को क्या कहते हैं। दैट मीन सारे देश के बारे में नहीं जानोगे, जिनके बारे में उसमें चर्चा है, जिनके बारे में आप पढ़ोगे उनके बारे में जानोगे। तो इंडिया में ये जो नेशनल असेंबली इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव का है उसे हम कहते हैं पार्लियामेंट। अब ये है आपका इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। हालांकि मैंने कुछ बनाया है लेकिन मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ क्योंकि साइज हो रहा है बड़ा वीडियो का। An assembly of elected representative at the state level is called legislative assembly और लेजिस्लेचर। वो असेंबली, जैसे ये तो नेशनल असेंबली हुआ उसे हम कहते हैं पार्लियामेंट, लेकिन जो स्टेट में चुनकर लोग आते हैं, assembly of elected representative at state level is called legislative assembly और लेजिस्लेचर। ठीक है, चलो डियर, आज के लिए बस इतना ही। बस have a nice day, take care, bye.